बच्चन परिवार में जया बच्चन को छोड़ कर सभी COVID-19 की चपेट में आ गए हैं अमिताब बच्चन, अभिशेग बच्चन, एश्वर्या राय बच्चन और अराध्या बच्चन अभी सभी मुंबई के नानावती अस्पताल में भरती हैं और इन चारों को अभी हॉस्प और अराध्या को भी हॉस्पिटल में भरती करवाया गया रिपोर्ट के अनुसार एश्वर्या राय की सिटी स्कैन रिपोर्ट में सब कुछ ठीक है और उनके फीवर और गले में हुए इंफेक्शन में भी सुधार हुआ है और एश्वर्या की बीटी अराध्या बिलकुल और उन्हें अब फीवर भी नहीं है हाला कि डॉक्टर्स परिवार के सभी सदस्यों को लगतार चेक कर रहे हैं और वो बीमसी के भी संपर्क में हैं और उन्हें हेल्थ अपडेट दे रहे हैं और अब बच्चन परिवार का दूसरा कॉरोना वाइरस टेस्ट दोबारा किया जाना है दूसरे टेस्ट के अधार पर ही कोई फैसला लिया जाएगा और अगली रिपोर्ट के अधार पर ही डॉक्टर अंसारी टॉक्टर ब्रेव और उनकी टीम बच्चन परिवार के सदस्यों को डिस्चार्ज करने को लेकर कोई फैसला लेगी और देखेगी की आखिर आगे कैसे इलाज किया जाना है हिंदी फिल्मों में उत्तेजक और किस सिंस होना आम बात है लेकिन कई आक्टरोस को बड़े परदे पकिस सिंस करना पसंद नहीं होता है ऐसे में आज हम आपको उन अभिनेत्रियों के बारे में बदाएंगे जिनोंने बेहिचक अपनी फिल्म में सिधात मलहूत्रा के साथ आलिया ने किस सिंद दिया था और अब तक अपने हर एक फिल्मों में आलिया ने किस सिंद दिये हैं अनुष्का शर्मा फिल्म रब ने बना दी जूरी से अक्टरिस अनुष्का शर्मा ने अपनी करियर की शुरुआत की थी और अपनी कई फि फिल्म मर्डर है जहां किस सीन के साथ साथ बोल्ड सीन wil I Will है और मरीका ने कभी भी फिल्मों में किस सीन देने के लिए नहीं मना किया है कैटारीना काफ खूबसूरत अभिनेत्री कैटरीना कैट ऑर बॉल्लीवड की सबसे खूबसूरत एक्ट्रस सनी लियाऊनी एक समय टॉप पौर्ण स्टार रह चुकी है और आज अपनी फिल्मों और रियालिटी शूस के जर्ये सानी लियाऊनी ने अच्छा खासा नाम कमा लिया है वहीं गूगल सर्च में भी सनी लियाऊनी टॉप सेलिबरेंटी है और अपनी फिल्मों में सानी लियोनी सबसे जादा किस सिंदेने वाली अबिनेत्री है इसके अलावा हिंदी सिनिमा में किस देने वाली अबिनेत्रियों में से जानवी कपूर और पर्णीती चोपरा का भी नाम शामिल हो गया है